दोस्तों एक गुड न्यूज़ है जो कि आपने IPL से रिलेटेड आपने ज़रूर सुना होगा कि 19 सितंबर से IPL शुरू हो रहा है, लेकिन आपने ये न्यूज़ ज़रूर सुनी होगी कि Title sponsor vivo इस साल नहीं करने वाला है। बहुत सारे लोग इसके पीछे का कारण चाइनीज़ स्पॉन्सरशिप बता रहे हैं कि बहुत सारे लोग IPL का बॉयकॉट करने वाले थे, इसके लिए IPL ने ये सोचा कि चाइनीज़ स्पॉन्सर को इस बार चाइनीज़ स्पॉन्सर को नहीं लेते, इस बार चाइनीज़ स्पॉन्सर को हटा देते हैं। लेकिन एक्चुअल में इसके पीछे का कारण कुछ अलग है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि एक्चुअल में vivo जो है इस साल टाइटल स्पॉन्सरशिप क्यों नहीं कर रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, इस वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों हम सभी को पता है कि IPL world का सबसे बेस्ट 20 क्रिकेट टूर्नामेंट है और इसमें बहुत सारे सभी देश के बड़े बड़े क्रिकेटर्स इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। क्योंकि इतनी बड़ी टूर्नामेंट है, इसमें खर्चा भी बहुत होता है और इसके व्यूअरशिप भी बहुत ज़्यादा है। इस बहुत बड़े बड़े ब्रांड इस IPL में स्पॉन्सरशिप देते हैं जिसका अमाउंट काफ़ी बड़ा होता है। आपको पता ही होगा कि vivo IPL को स्पॉन्सरशिप, टाइटल स्पॉन्सरशिप करता था, vivo IPL का टाइटल स्पॉन्सरशिप लेता था, जो कि उसके पास 5 सालों के लिए ये राइट्स रखा हुआ था और उसका तकरीबन वैल्यू जो थी वो तकरीबन थी 2199 करोड़, मतलब टोटल कह सकते हैं कि 2200 करोड़ रुपए वो 5 साल के लिए IPL को देता था। इससे अगर हम हिसाब लगाएं तो तकरीबन एक साल के लिए 440 करोड़ vivo IPL को देता था टाइटल स्पॉन्सर के लिए सिर्फ। तो आप जान सकते हैं कि ये अमाउंट कितना बड़ा है। लेकिन इस साल vivo टाइटल स्पॉन्सर नहीं करेगा। इसके पीछे का कारण चाइना नहीं है, बिल्कुल चाइना नहीं है। vivo का कहना यह है कि इस क्वार्टर में, इस टोटल 6 मंथ्स में हमारा जो मोबाइल की सेलिंग है वो काफ़ी डिक्रीज हो गई है और हमारा ज़्यादा कॉस्ट और जितना रेवेन्यू था उसको हम ऑकर नहीं कर पाए हैं। इसके लिए उन्होंने IPL से और बीसीसीआई से एक सिफारिश की कि हमारा स्पॉन्सरशिप का जो रेट है वो थोड़ा कम कर दीजिए और इस बार हमें राहत दीजिए। लेकिन बीसीसीआई ने उनसे ये कहा कि आप ये मत देखिए, आप आने वाले 2 सालों में इस स्पॉन्सरशिप को बढ़ा दीजिए, ये साल हम दूसरे किसी को दे देते हैं, जिसके लिए आने वाले 3 दिनों में इसका टेंडर पास होने वाला है और जो इसमें ज़्यादातर ऑक्शन लगाएगा उसको ये टेंडर दिया जाएगा और इस साल उसका टाइटल स्पॉन्सर उसको मिल जाएगा। तो कह सकते हैं कि vivo जो IPL था, vivo टाइटल स्पॉन्सर लेने वाला था वो तो 2021 तक उसका था, लेकिन एक साल और एक्सटेंड हो जाएगा, मतलब तकरीबन 2022 तक अब vivo IPL को स्पॉन्सरशिप करेगा। तो आने वाले 3-4 दिनों में देखते हैं कि इस टेंडर में किसका पास होता है और कौन इस साल का IPL का टाइटल स्पॉन्सर लेता है। ये सब पूरा हाथ बीसीसीआई के हाथ में है। और जिन लोगों का कहना था कि चाइना की वजह से vivo का जो स्पॉन्सरशिप है वो कैंसिल हुआ है, बिल्कुल नहीं, ऐसा कोई कारण नहीं है। बीसीसीआई ने पूरे तरीके से बोला कि इसमें vivo ने ही खुद कहा कि हमारे पास इतना रेवेन्यू नहीं बचा है, हम स्पॉन्सरशिप में थोड़ा हमारी कॉस्ट कटिंग करना चाहते हैं, इसके लिए ये साल vivo जो है वो टाइटल स्पॉन्सर नहीं करेगा और इस साल टेंडर पास होगा। जिसको इसमें भागीदारी लेना है वो टेंडर में अपना फॉर्म फिल कर सकता है और इस साल का टाइटल स्पॉन्सरशिप ले सकता है। लेकिन हाँ, आने वाले 2 सालों में vivo ही इस टाइटल का स्पॉन्सरशिप करेगा। तो आपने जान लिया कि चाइना की वजह से कोई भी इसका फ़र्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन बहुत सारे लोग ये बोल रहे थे कि चाइना का प्रोडक्ट है vivo और vivo IPL को स्पॉन्सर कर रहा है, इसके लिए IPL का ही बॉयकॉट करो। लेकिन ये बहुत ही बेकार कारण है, क्योंकि आप जान सकते हैं कि चाइना का पैसा लेके हम लोग यूज़ कर रहे हैं, ना कि चाइना हमारा पैसा यूज़ कर रहा है। इसके लिए IPL का बॉयकॉट करना काफ़ी एक बेकार चीज़ होगा, एकदम अनयूजुअल चीज़ होगा। तो यही इसके पीछे का कारण है कि क्यों vivo इस साल IPL का टाइटल स्पॉन्सरशिप नहीं कर रहा है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।